अगर मैं आपको सुबह वाला खाना रात को खिलाऊं और रात वाला खाना सुबह खिलाऊं और ये करीब 15-20 दिन तक ऐसा करूं, यानी जो आप डिनर में खाना खाते हैं वो मैं आपको ब्रेकफास्ट में कराऊं और जो आप ब्रेकफास्ट में खाना खाते हैं उसको मैं डिनर में खाऊं, तो 15 दिन में आपको हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि कब क्या कैसे खाना चाहिए ये बहुत ज़रूरी है एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए। ठीक उसी प्रकार कब क्या कैसे पढ़ना चाहिए ये बहुत ज़रूरी है नीट के एग्ज़ाम के लिए। ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो बहुत ही सीरियस हैं अपने नीट के प्रिपरेशन को लेके। उन बच्चों के लिए नहीं है कि बस वो आएँ और देख के चले जाएं और इसको पालन ना करें, इसको फॉलो ना करें। अगर आप बहुत सीरियस हो तभी आप लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा। और मेरा दावा है कि इस वीडियो को अगर आपने लास्ट तक देख लिया और छः महीने के लिए इस बताए हुए रास्ते पे अगर आप चल लेते हैं तो आपका सफलता निश्चित है, आप सफल हो गए ही होंगे। 600 मार्क्स से भी ज़्यादा आप स्कोर करेंगे। 600 मैंने क्यों बोला, क्योंकि इनिशियली आपको बेस लाइन तक टच करना पड़ेगा, फिर उसके बाद धीरे-धीरे उसमें हम 50-50 नंबर ऐड करेंगे। उस 50 नंबर को ऐड करने में करीब 2 महीने लग जाते हैं। अब YouTube पे बहुत सारी वीडियो आप देखते हैं कि भाई 5 चैप्टर पढ़ लो 150 नंबर आ जाएंगे। मैंने नीट को दिया है, मुझे पता है कि यार 50 नंबर बढ़ाने में बहुत महीने लगते हैं, बहुत मेहनत की ज़रूरत है। खाली ख्याली पुलाव बनाने से नीट में सफलता नहीं मिलेगी। तो हम बात करते हैं कि देखिए हार्डवर्क और गाइडेंस यही सफलता आपको दिलाता है। अगर आपको प्रॉपरली गाइड ना किया जाए, है ना, आप गधों की तरह मेहनत करते जाएं तो आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। तो सफल के लिए आपको हार्डवर्क के साथ साथ एक बेहतरीन दिशा देना बहुत ज़रूरी है। आज मैं time table के बारे में बात करूंगा और बहुत सारी चीज़ें को के बारे में आपसे रूबरू कराऊंगा। अब आपको पता है कि हम सब के पास 24 घंटे होते हैं। जो एवरेज बच्चा होता है, जो नीट को चेज करने वाला होता है, जो नीट को फोड़ने वाला होता है, उसके पास भी 24 घंटा होते हैं। जो टॉपर बनते हैं उसके पास भी 24 घंटा होता है और जो फेल हो जाते हैं उनके पास भी 24 घंटा होता है। यानी मतलब क्या है कि उस 24 घंटे को आप कैसे यूटिलाइज कर पाते हैं, कैसे स्मार्ट तरीके से उसको डिस्ट्रीब्यूट कर पाते हैं, यही खेल नीट का है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि नीट में 99% चांस है फेल होने का, 99, जी हाँ, पास होने का सिर्फ 1% चांस है। और उस 1% पे आने के लिए आपको जो भी मैं बता रहा हूं उसको बहुत बहुत ज़्यादा फॉलो करना पड़ेगा और पूरे एंड तक फॉलो करना पड़ेगा। अब उस 24 घंटा में आप 6 घंटा अपने क्लासरूम में बिता देते हैं, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो। अब ऑफलाइन में प्रॉब्लम क्या हो जाती है कि आपको जाने और आने का टाइम लगेगा, तैयार होने का टाइम लगेगा। जब आप आएंगे तो कपड़े उतार के अपने घर के कपड़े पहनने पड़ेंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे, तो उसमें आपको 2 घंटे कहीं नहीं गए, तो 2 घंटा मतलब बचता नहीं है। मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। ऑनलाइन यहाँ पे जीत जाता है, ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं, अगर आप ऑफलाइन में पढ़ते हैं तब भी चलेगा। चार घंटा आपको सेल्फ स्टडी करना पड़ेगा। आप कहेंगे कि अरे चार ही घंटा क्यों? क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है, रियलिस्टिक टाइम है, रियल चीज़ पे काम करेंगे। आप कोई भी ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करते हैं तो उसमें मिनिमम छः घंटे की क्लास होगी ही होगी। शुरुआती दौर पे हो सकता है बहुत कम क्लास हो, बट जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे उसमें क्लास का ड्यूरेशन बढ़ने लगेगा। तो छः घंटा मिनिमम आपको मान के चलना है। तो चार घंटा आपको रिवीजन करना है। मैं उस चार घंटे रिवीजन का भी प्लान अभी आपको शेयर करूंगा। आठ घंटे की नींद बहुत ज़रूरी है। अगर आप सोएंगे नहीं तो आपका दिमाग अटेंटिव नहीं रह पाएगा, दिमाग में चीज़ें घुसेंगे नहीं, फिर आपको पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आठ घंटे का नींद बहुत ज़रूरी है। ये हमारा साइंस, मेडिकल साइंस भी कहता है, स्पिरिचुअल साइंस भी कहता है। अगर आप आठ घंटे से कम सोते हैं तो आपका दिमाग उस तरीके से ट्रेन नहीं हो पाएगा, आपके दिमाग के अंदर लॉन्ग टर्म मेमोरी सेव नहीं हो पाएगी और आप जल्दी भूलने लगेंगे, आपकी मेमोरी पावर धीरे धीरे डिक्रीज होने लगेगी। तो आठ घंटा सोना बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ याद रखिए, सोने से कभी भी टाइम बर्बाद नहीं होता है। जब हम जग जाते हैं तो हम अपने समय को बर्बाद करते हैं, सोने से कभी समय बर्बाद आज तक नहीं हुआ है। आपको तीन घंटा रोज अभी के अभी एमसीक्यू प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप कभी भी परफेक्ट नहीं हो पाएंगे। ये भूल जाइए कि जब हम कोर्स को कंप्लीट कर लेंगे, जब हम सारे चैप्टर को पढ़ जाएंगे तब प्रैक्टिस करेंगे, तो वो दिन कभी नहीं आने वाला है। और अगर आ भी जाएगा तो आप उस बात से रिग्रेट करेंगे कि यार पहले क्यों नहीं हम प्रैक्टिस कर पाए ताकि हम नीट में बेहतर प्रदर्शन कर पाए। तो आपको अभी तीन घंटा, एक घंटा फिजिक्स, एक घंटा केमिस्ट्री, एक घंटा बायो प्रैक्टिस करना बहुत बहुत जरूरी है। तो मैंने आपको बताया छः घंटा क्लासरूम, चार घंटा आपका सेल्फ स्टडी, आठ घंटा सोना, तीन घंटा एमसीक्यू प्रैक्टिस, यानी टोटल इक्कीस घंटे हो गए। हमारे पास टोटल चौबीस घंटे बचते हैं। तो आपके पास महज महज तीन घंटे बचे हैं जिसमें आपको नहाना है, कपड़े पहनना है, रोज़मर्रा के काम करना है। तीन घंटा, सिर्फ तीन घंटा। अब तीन घंटा में आप किसी से बातें नहीं कर पाएंगे, तीन घंटा में आप किसी के साथ जा नहीं पाएंगे, तीन घंटा रोने का समय नहीं है आपके पास, बहुत सारे चीज़ है। अब आइए सेल्फ स्टडी को देखें। चार घंटा जो मैंने बताया था उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है। दो घंटा फिजिक्स को देना है, क्योंकि फिजिक्स भले ही नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से पच्चीस प्रतिशत साझेदारी उसकी होती है, क्योंकि पच्चीस प्रतिशत फिजिक्स, पच्चीस प्रतिशत केमिस्ट्री और पचास प्रतिशत bio. But bio in term of physics बहुत आसान होती है, थ्योरेटिकल होता है, बार बार चीज़ों को पढ़ोगे तो अपने आप ही चीज़ें आसान हो जाती है। बट फिजिक्स के साथ ऐसा नहीं होता है, सिलेक्शन इसी की वजह से रुक जाता है और आप खुद इस बात को रियलाइज भी कर रहे होंगे। एक घंटा आपको केमिस्ट्री पढ़ना है और एक घंटा बायो पढ़ना है। सेल्फ स्टडी का मतलब वही होता है जो आपकी क्लासरूम में, आपके ऑनलाइन या ऑफलाइन में जो भी टीचर जो भी चैप्टर को पढ़ा रहे हैं वही चैप्टर घर पे आके पढ़ना है। ये नहीं कि वो जो चैप्टर पढ़ा रहे हैं वो ठीक है, हम अपने से कोई और चैप्टर पढ़ें, ऐसा नहीं करना है।
अब क्या-क्या चीज़ें अवॉइड करनी है, क्योंकि आपके पास 3 ही घंटे हैं तो ऑब्वियस है उस 3 घंटे में आप रोज़मर्रा के काम करेंगे कि, अ, ये सारी चीज़ें करेंगे, है ना। अगर आप इस टाइम टेबल पे स्टिक नहीं हो पाएंगे तो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके पास समय नहीं है, 3 घंटा ही बचा है। सोशल मीडिया में फेसबुक, इंस्टाग्राम, ये सब चीज़ चलाने का समय नहीं है। फ्रेंडशिप और रिलेशनशिप में कोई र-, कुछ चीज़ रखा नहीं है यार। अगर इन सब चीज़ में घुस गए तो 6-7 घंटा, 8-10 घंटा और 2-4 दिन, 10 दिन, महीने कैसे बीत जाएंगे पता नहीं चलेगा, है ना। तो इन सब चीज़ को अवॉइड करना है बहुत सीरियस। और एक्सेसिव टॉकिंग, किसी के साथ ज़्यादा बात करने से भी फ़ायदा नहीं है कि तुम्हारा यार क्या चल रहा है, फिजिक्स कैसे चल रहा है, बायो कैसे चल रहा है, उसका जैसे चल रहा है चलने दो, क्योंकि फेलियर का चांस 99% है और पास होने का चांस 1% है। उस बच्चे से आपको आगे निकलना पड़ेगा, तो आपको ज़्यादा बात नहीं करनी है, काम पे काम ध्यान देना है, बातें नहीं करनी है। डेडलाइन एक क्रिएट करो कि मुझे 31 जनवरी 2025 तक किसी भी हालत में किसी भी रूप में अपने कोर्स को ख़त्म कर लेना है, पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ख़त्म करना है। अगर मैं 1 फरवरी 2025 को मैं आपका एग्ज़ाम लूँ और उस एग्ज़ाम में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के सवाल पूछे गए हों तो उसमें आपके मार्क्स 600 से भी ज़्यादा आने चाहिए, क्योंकि अभी हमारे पास समय है, 3-4 महीने हैं, उस धीरे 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 हम मार्क्स को बढ़ा लेंगे, right. Make a separate copy for analysis, आपको एक सेपरेट कॉपी बनानी है, क्योंकि आपने फिजिक्स केमिस्ट्री का तो कॉपी बनाया ही हुआ है, इसमें सेपरेट कॉपी बनानी है कि आपने फिजिक्स में कितना चैप्टर को पढ़ा, कितने बार रिवीजन किया, कितने बार पढ़ा आपने, है ना, कितने बार रीड किया, कितने बार रिवीजन किया और कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, कितने चैप्टर मेरे लेफ्ट हैं। एक प्रॉपर एनालिसिस होना जरूरी है ताकि आप उस पेपर, उस कॉपी को देख के आप खुद से रियलाइज कर पाएंगे कि यार मेरा केमिस्ट्री बहुत लैक जा रहा है, मैंने बहुत सारे चैप्टर अभी छोड़े हुए हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस मैंने नहीं किया है हर चैप्टर का। तो इससे आपको ना इनर मोटिवेशन मिलेगा, इनर एक, अ, मार्गदर्शन मिलते रहेगा कि यार मेरा ये छूटा हुआ है, मुझे इस पे काम करना है, मेरा ये छूट गया, मुझे उस पे काम करना है। अगर ऐसे नहीं करेंगे तो आप हवा में पढ़ रहे हैं, मतलब फिजिक्स पढ़ते जा रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ते जा रहे हैं, कितना बचा है, कितना छूटा है, कितना आपने प्रैक्टिस किया है, इसका पूरा रिकॉर्ड होना चाहिए। तो ये बना के रखिएगा, बहुत ज़रूरी है। और जैसा मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि आप जितना भी हार्डवर्क कर लें, अगर आपको गाइडेंस अच्छे से नहीं मिल पाएगा तो आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। तो गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। मैं आप सबको 1 लाख क्वेश्चन प्रैक्टिस कराने वाला हूं और ये बहुत फ्री है, इसमें पैसा नहीं देना है। मेरी टीम ने क्वेश्चन बनाया हुआ है, पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। हमने चौदह तारीख चौदह मई से स्टार्ट कर दिया और 3 मई 2025 तक ये चलेगा। 1 लाख क्वेश्चन करेंगे और पेपर यहीं से आएगा, क्योंकि 1 लाख क्वेश्चन करेंगे तो 90 क्वेश्चन बड़े ही आसानी से आएगा। ये कहाँ क्लास होती है बेटा? अनअकैडमी में क्लास होती है डेली चार बज के तीस मिनट पे, साढ़े चार बजे। मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। T dot me, T dot me slash doctor S K Singh official, T dot me doctor S K Singh official पे आप जुड़ सकते हैं, है ना। आप सर्च कर लीजिएगा डॉक्टर एस के सिंह ऑफिशियल, वहाँ मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई हो, मेरे साथ मेरे फिजिक्स के टीचर हो, मेरे साथ मेरे केमिस्ट्री के टीचर हो, मेरे साथ बायो के टीचर हो, थ्योरी अच्छा हो, प्रैक्टिस अच्छा हो, डाउट अच्छा हो, हर चीज़ अच्छा हो, तो अनअकैडमी आपको मौका दे रहा है हमारे से जुड़ने का सिर्फ पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। ये दस हज़ार का कोर्स है बेटा, ये दस हज़ार का कोर्स है, आपको सिर्फ पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिलेगा। कोड में डॉक्टर एस के सिंह अगर लगा देते हैं तो आपको ये जो है डिस्काउंट दस हज़ार वाला जो प्राइस है आपको सिर्फ पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिलेगा। और इस कोड को निकालने से क्या होगा कि आप मेरे मेंटोरशिप में आ जाएंगे और डॉक्टर के मेंटोरशिप में रहेंगे तो आप डॉक्टर ज़रूर बनेंगे। तो आप चाहते हैं कि मेरी पढ़ाई एकदम बहुत अच्छी से हो और मैं वन परसेंट में आना चाहता हूँ, नाइन्टी नाइन परसेंट में नहीं आना चाहता हूँ, तो आपको आज ही इस से जुड़ना चाहिए। और इसका जो लिंक है वो हमारे कमेंट सेक्शन में भी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, क्लिक करिए, मेक श्योर कि आप कोड में डॉक्टर एस के सिंह लगाएं और आइए जुड़िए। अनअकैडमी पे जितने भी टीचर हैं वो सारे आपके लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे मल्टीपल लाइव बैचेस होंगे और कहीं और जाते हैं तो एक ही बैच मिलेगा और दूसरे बैच के लिए आपको पैसा देना पड़ेगा, राइट। क्रैश कोर्स जब होता है तो आपको एक बैच मिल जाता है कहीं और पे, क्रैश कोर्स के लिए फिर से ख़रीदना पड़ता है आपको, क्रैश कोर्स के लिए यहाँ पे नहीं खरीदना पड़ेगा, क्रैश कोर्स भी फ्री हो जाएगा, है ना। रिकॉर्डेड कंटेंट भी मिल जाएंगे, डाउट्स सॉल्विंग सेशन रहेगा, बहुत सारा चीज़ रहता है। और एक चीज़ पता होना चाहिए, डॉक्टर बनने के लिए डॉक्टर का मेंटोरशिप बहुत ज़रूरी है। फिनिक्स टू पॉइंट ओ बैच है और आप मेरे कोड का इस्तेमाल करते हैं doctor S K Singh, doctor S K Singh मेरे कोड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको मिलता है exclusive mentorship, regular DPP, exclusive hand written notes, बहुत one to one Zoom call, और आप डॉक्टर बनेंगे for sure. Thank you so much.